हेलो दोस्तों, हमारे चैनल AmritCoachingcentre में आप सभी का स्वागत है। हर रोज की तरह आज भी एक नए लेसन के साथ, एक नए टॉपिक के साथ आए हैं और आज का हमारा टॉपिक है A happy child, यानी एक खुश बच्चा। Class 4 Lesson 5 है और यह एक पोएम है जो एक छोटे से बालक के बारे में है, जो बालक बताता है, अपनी कहानी बताता है, अपने बारे में बताता है। तो इस पोएम में हम लोग बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक कीजिए और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हम इस तरह की वीडियो और लेसन का जो है सरल हिंदी अनुवाद के साथ पढ़ाते रहते हैं ताकि आपको कोई असुविधा नहीं हो पढ़ने में, चाहे वह पोएम हो चाहे लेसन हो। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर भेजिएगा कि यह आपको कैसा लगा, आपको समझ में आया या समझ में नहीं आएगा। तो कोई भी असुविधा यदि होती है आपको पढ़ने में तो कमेंट बॉक्स में आप लिख कर भेज सकते हैं। किसी भी लेसन का इस तरीके से वीडियो चाहिए तो आप उसको भी लिख कर भेज, भेज सकते हैं और आप तक हम ज़रूर पहुंचाएंगे। तो देखते हैं इस लेसन में, इस पोएम में वह छोटा सा जो बालक रहता है वह अपने बारे में क्या बताता है। My house is red a little house, यानी मेरा घर लाल है। माई हाउस इज रेड, मेरा घर लाल है, और लिटिल हाउस एक छोटा सा घर है। तो यहाँ पे माई मतलब मेरा हो गया, हाउस मतलब घर हो गया, इसका होता है, है रेड का लाल हो गया, और का मतलब एक होता है, लिटिल मतलब छोटा, हाउस घर, तो मेरा घर लाल है, एक छोटा सा घर है। और happy child यम आई, मैं एक खुश बच्चा हूँ, यानी मैं हूँ एक खुश बच्चा कहिए, चाहे मैं एक खुश बच्चा हूँ। तो यहाँ पे अ का मतलब एक होता है, हैप्पी मतलब होता है प्रसन्न या खुश, चाइल्ड मतलब बच्चा, यम का मतलब होता हूँ, आई का मतलब होता है मैं, तो मैं एक खुश बच्चा हूँ। I laugh and play and live long day, मैं हंसता हूँ और खेलता हूँ और लंबा दिन जीता हूँ। तो यहाँ पे है आई का मतलब मैं हो गया, लाफ का मतलब हंसना, एंड का मतलब होता और, प्ले का मतलब खेलना, एंड का मतलब फिर और, लीव का मतलब जीवित रहना, लॉन्ग लंबे समय तक, डे दिन। यहाँ पे तो मैं हंसता हूँ और खेलता हूँ और लंबा दिन जीता हूँ। तो वह बच्चा जो रहता है वह अपने बारे में ये सब कहानियाँ बताता है कि भाई मैं तो खुश रहता हूँ और खेलता भी हूँ और लंबा दिन जीता हूँ। आई हार्डली एवर क्राई, मैं शायद ही कभी रोता हूँ। तो यहाँ पे आई का मतलब मैं हो गया, हार्डली मतलब जैसे होता है कभी या शायद, एवर का मतलब होता है कभी, क्राई का मतलब रोना या चीखना, तो मैं शायद कभी रोता हूँ। I have a tree, आई का मतलब मैं, हैव का मतलब होता है पास के लिए लगा है, और एक ट्री मतलब पेड़, मेरे पास एक पेड़ है, तो आई हैव अ ट्री, मेरे पास एक पेड़ है। और ग्रीन, ग्रीन ट्री, तो वहाँ पे एक हरा हरा पेड़, यानी हरा पेड़ जो होता है जिसमें ढेर सारी पत्तियाँ होती है, वो हरा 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 रहता है। तो यहाँ पे ग्रीन का मतलब होता है हरा, ट्री का मतलब पेड़। To shade me from the sun, मुझे धूप से छाया देने के लिए, क्योंकि जब धूप होती है, देखते हैं हम लोग गर्मियों में, तो हम लोग को एक छाया की ज़रूरत होती है, तो हम लोग पेड़ के पास ज़्यादा जाते हैं। अधिकतर हम लोग अपना जो है समय पेड़ के नीचे ही बिताते हैं। तो यहाँ पे शेड का मतलब छाया होता है और सन का मतलब होता है सूर्य, यानी to shade me from the sun, मुझे धूप से छाया देने के लिए या मुझे धूप से बचाने के लिए। And under it I often sit, और उसके नीचे मैं अक्सर बैठता हूँ। अब देखिए क्या है, अंडर, अंडर मतलब होता है के नीचे, और इट मतलब उसके, ऑफन, ऑफन का मतलब होता है अक्सर या कभी-कभी या अक्सर, तो सिट बैठना, तो and under it I often sit, और उसके नीचे मैं अक्सर बैठता हूँ। जैसे मेरे पास जब भी समय होता है तो मैं उसके नीचे बैठता हूँ, किसके, उस पेड़ के नीचे। तो वह बच्चा जो है अपने बारे में यही सब बातें बताता है कि मेरे पास जब भी समय रहता है तो मैं उस पेड़ के नीचे बैठता हूँ। मेरे पास एक, यहाँ पे बताया गया है कि मेरे पास एक हरा पेड़ है जो मुझे धूप से छाया देने के लिए है, तो और उसके नीचे मैं अक्सर बैठता हूँ। When all my work is done, जब मेरा सारा काम हो जाता है, यानी जब मैं अपना पूरा काम कर लेता हूँ तो मैं उस पेड़ के नीचे जाकर बैठता हूँ, अपना समय बिताता हूँ। तो इस लेसन में बालक ने अपनी ढेर सारी कहानी बताई मैं किस तरीके से हूँ। तो उम्मीद करते हैं आप लोग भी इसी प्रकार से खुश रहते हैं और अपना सारा काम ख़त्म करने के बाद ही आप इधर उधर कहीं जाते हैं। तो इस तरीके से आप अप-, आपका जो भी काम रहता है उसको पूरा कीजिए, उसके बाद ही कहीं जाकर बैठिए या खेलिए। खेल कूद भी ज़रूरी है जीवन में, लेकिन उससे भी ज़रूरी है कि अपना जो एक कार्य होता है उसको पूरा करना ही चाहिए। अब जैसे पढ़ाई को ले लीजिए, आप पढ़ेंगे नहीं तो फिर आपको दिक्कत होगी आने वाले समय में। तो उम्मीद करते हैं यह लेसन आपको या जो पोएम है आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से रिपीट कर कर आप पढ़ लीजिए, और इससे भी अच्छा अगर यदि आप समझना चाहते हैं तो इसको आप नोटबुक में इसका हिंदी अंग्रेजी सब कुछ लिख कर इसको बार बार दोहराइए, आपको जल्द ही आ जाएगा। तो इस तरह की ढेर सारी वीडियो हम बनाते रहते हैं, तो हमसे जुड़े रहिए और पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नया लेसन के साथ। इस प्रकार से हम ढेर सारी वीडियो बनाते रहते हैं, तो देखते रहिए।